How to fix Play Store not working problem in any Samsung M series. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस में प्ले स्टोर प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। अगर प्ले स्टोर काम नहीं कर रहा है, ठीक है, प्ले स्टोर ओपन नहीं हो रहा है, या फिर किसी भी तरह का प्रॉब्लम हो सकती है, डाउनलोड प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है, प्ले स्टोर में दोस्तों अगर कोई भी प्रॉब्लम आपको आ रहा है तो इस वीडियो को देखें, मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा और उस सॉल्यूशन के थ्रू दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है डेफिनेटली फिक्स्ड हो जाएगा। ठीक है, तो कंप्लीट सॉल्यूशन हम करेंगे, स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन को करेंगे और आप भी दोस्तों उसी तरीके से फॉलो करना है सॉल्यूशंस को और अपना प्रॉब्लम सॉल्व कर लेना है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर प्ले स्टोर जो है यहाँ पर काम नहीं करते तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको क्या करना होगा, सेटिंग पर जाना है, उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है, ऐप्स को सेलेक्ट करना है, ठीक है, and then Google Play Store को सर्च करना है। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा गूगल प्ले स्टोर। उसके बाद जाइए गूगल प्ले स्टोर में एंड आपको यहाँ पे क्या करना है, स्टोरेज ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो स्टोरेज पे जाइए, स्टोरेज पे जाने के बाद क्लियर डेटा पर क्लिक कीजिए, ओके कर दीजिए। ठीक है, क्लियर डेटा ओके करने के बाद आपको बैक करना है। अभी डेटा क्लियर हो चुका होगा, परमिशन पर जाना है, परमिशंस अलाउ कर देना है, उसके बाद बैक करना है। बैक करने के बाद दोस्तों ओके, इसका जो दोस्तों बैकग्राउंड है, ठीक है, उसको आप इनेबल करके रखिए, अलाउ बैकग्राउंड डेटा यूजेस, ठीक है, उसको इनेबल करके रखिए। तो ये कर लीजिए और उसके बाद आपको बैक करना है, गूगल प्ले सर्विस पर जाना है, सेम प्रोसेस फॉलो करना है, ठीक है, storage uses, manage storage and then आपको क्लियर डेटा पर क्लिक करके ओके कर देना है, डेटा क्लियर हो जाएगा और इसका भी परमिशंस आपको अलाउ करना है। तो सारे परमिशन अलाउ करने के बाद आप जो है बैक करें, मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए और रिसेंट बटन पे क्लिक करके सारे जो ऐप्स हैं उनको क्लोज़ कर दीजिए एंड then play store को ओपन करके देखिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है ठीक है, अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो अपने प्रोफाइल पर क्लिक करें, सेटिंग पर जाए, अबाउट पर जाके प्ले स्टोर वर्जन का जो ऑप्शन है उसमें क्लिक कीजिए और प्ले स्टोर को अपडेट कीजिए। ठीक है, प्ले स्टोर वर्जन तो उसमें क्लिक करके अपडेट कर देना है अपने प्ले स्टोर को। जनरल पे जाइए, ऐप डाउनलोड प्रेफरेंसेस को सेलेक्ट कीजिए, ठीक है, ऐप डाउनलोड प्रेफरेंस, तो तो यहाँ पे आपको ओवर एनी नेटवर्क सेट कर देना है, ऑटो ऐप अपडेट को बंद कर देना है, एंड then आपका प्रॉब्लम सॉल्व। ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है Play Store not working problem solve कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपका डिवाइस सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है मोबाइल का, तो मोबाइल सॉफ्टवेयर को भी अपडेट ज़रूर से कर लेना। ठीक है, और दोस्तों यहाँ पे आप एक और चीज़ कर सकते हैं, जो जीमेल से आप प्ले स्टोर को लॉगिन कर रखा है, अगर उस जीमेल से ओपन नहीं हो रहा तो आप उस जीमेल को रिमूव करके री-एड करके भी देख सकते हैं, या फिर अपना जो जीमेल है, ठीक है, प्ले स्टोर में वो बदल के देखिए तो उससे भी काम बन जाएगा। तो कई बार दोस्तों इस तरीके से आप प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.